जो असली रुद्राक्ष होती है उसकी पहचान कैसे की जाए अगर कोई आद मी लेने चाहिए यह जो मेठ़ड है पानी वाला मेठ़ड that is not a scientific method काफी लोग केते है के रुद्राक्ष पहनना चाहिए बहुत फाइदा देता है बहुत फाइदा देता है medically भी मैंने देखा है के रुद्राक्ष काफी हद तक काम करता है इसके अलावा हर रुद्राक्ष के स्वामी है हर रुद्राक्ष का ruling planet है ruling god है रुद्राक्ष के बारे में जो myth से उसको मैं clear करूँ तो सबसे पहला जो myth लोग बोलते है कि ladies रुद्राक्ष दारन नहीं कर सकते मैं तो कहूँगा कि आप menstrual cycles में periods में भी रुद्राक्ष दारन कर सकते हो तो आध्यात्मिक तोर पर कल्यान प्रथाओं के तोर पर रुद्राक्ष का भविशय आप कैसा देखते हो आजकल का जो youth है या आजकल का जो young generation है वो सभी more, they are more spiritual than our earlier generation नमस्कार, गुजरात फर्स्ट के podcast studio के साथ मैं हूँ आपका होस्ट कुशा अगरपट सनातन संस्कूते में रुद्राक्ष का अलगी आध्यात्मिक महत्वा है मानेता है कि रुद्राक्ष की उत्पती भगवान शंकर के आशोओ से हुई है जिसका चलते रुद्राक्ष धारन करने से व्यक्ती पर भगवान शिव की कृपा सदेव वनी रहती है साथी रुद्राक्ष को विग्नान में बहुत असरकारक भी माना गया है नत्वा गणेशं सगणं महेशं श्री शारदां सर्वगूणं दात्रें रुद्राक्ष सारं सकलार्थ मूलं मेम्लाव रुतो प्रेम पूरीतु चक्रे सर्वार्थ साधने मूलं रुद्राक्षं परमं मतं इती ज्यात्वा मया सम्यक गुरुयते परमाद रात आईए जानते हैं रुद्राक्ष से जुड़े अनेक रोचक तत्यों के बारे में आज के पोड़कास्ट में हमारे साथ जूड़ चुके हैं मुंबई के मशूर नुमेरोलोजी, वास्तु शास्त्र और रुद्राक्ष के जानकार पेशे से चार्टर एकाउंटन्ट है टॉप थर्टी नुमेरोलोजिस्ट अर्जुना आवर्ड विनर व्योमेश जी पाठक व्योमेश जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो व्योमेश जी मेरे पास एक बूख है मिरे कल ओफ रुद्राक्षा ये बूख लिखी है व्योमेश जी आपने सबसे पहले तो रुद्राक्ष का परीचाय आप आपने ये बूख लिखी हुई है इसका सबसे पहला रुद्राक्ष का परीचाय दीजिए वास्तों में रुद्राक्ष क्या है वेबिन संस्क्रियोतियोई और उसकी परंपरा कैसे जूड़ी हुई है? रुद्राक्ष की जो उत्पत्ती है वो महादेव के आसू से होती है कई सारी पौरानिक कताय है कि महादेव जब ध्यान में थे तब महादेव के आकों से जो आसू निकले उससे रुद्राक्ष की उत्पत्ती हुई और उससे रुद्राक्ष के पेड़ों की उत्पत्ती हुई एसे दो-तिन और कहानिया भी है शिव जी से ही रिलेटेड है इन नट्षेल यदि मैं कहूँ कि शिव जी के आसु को ही हम रुदराक्ष कहते हैं और वही फॉर्म जो अर्थ पे आया जो पृत्वी पे आया उसको हम शिव जी का आशिरवाद ही मान के चलते हैं और शिव तक्त्वों में लीन होने के लिए रुदराक्ष बहुत ही सिंपल और साधरन तरीका है तो रुदराक्ष की बात हो रहे है तो रुदराक्ष जोड़ी जो उसका इतिहां से वो क्या है वो भी आप बताए साथ-साथ क्या पौरानिक कता है जोड़ी हुई है वो भी जरा बता दीजे जी बिल्कुल जैसे कि मैंने आपको बताया कि रुदराष्ट के बारे में जडी आपको जानना है तो जी मेरी बुखत ही बट पौराणिक कताओं में यदी आपको जानना है तो आपको देवी बागवगत, शिव महापुरान यह दो में ग्रंते हैं ज जब जारों वर्स तक शिव जी जब ज्यानमे से उठे उनकी आखे जब उन्होंने खोली तब उनके आख से जो अशुरू पड़े उससे रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई ऐसा पौरानी कताओ में उलेक है और उसी को हम उन आसुओं से जो फल मिला उसे हम रुद्राक्ष क बियुकर जो दोटी है जैसे के गवरी शंकर रुद्राक्ष जो रिलेशनशिप के लिए ऐगोड़ेँ जो रुद्राक्ष गर्बंगरी रुद्राक्ष M हम कहते हैं, यह जो specific types of rudraks है, सावर करके भी एक rudraks आता है, three duty rudraks, so यह सारे rudraks के प्रकार है, so basically rudraks जो है, आप देखोगे, rudraks की कोई तस्वेर या actual में भी rudraks देखोगे, तो उस पे जो lines बनी होती है, उसे हम कहते हैं muk, समझो एक ही line है, तो उसे हम कहेंगे एक मुखी rudraks, दो लाइन बनके निकल के आती है, तो हम कहते हैं, दो मुखी rudraks, so जितने lines उतने मुख, एक सिंप्लिस्टिक यदि में बात करूँ तो, जितने ज्यादा lines उतना मुखी का वो rudraks होगा, अपन मार्केट में भी जाते हैं, बहुत सारे ऐसे दुकान होती है, जहां पर rudraks मिलते रहते हैं, पेले में भी गए तो rudraks मिल जाती है, जो असली rudraks होती है, उसकी पहचान कैसे की जाए, अगर कोई आद मी लेने जाता हो, जी विलकोई, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दू कि rudraks जो है, आपको इंडियन वर्जन आफ रुद्राक्स भी मिलेंगे, इंडोनेशन वर्जन भी मिलेंगे, और नेपाल वर्जन भी मिलेंगे, ये अलग-अलग तरह के rudraks है, क्योंकि जहां पर rudraks के पेड़ है, वहां से rudraks आएंगे, तो ये अलग-अलग markets है, जहां से rudraks आपको मिल सकते है, अब सबसे पहले तो rudraks को पैचाने कैसे, बहुत ही tricky question है, practical यदि मैं बता हूँ, तो आप शुरू कर दोगे, और आप गूगल भी करोगे, तो आपको पता है कि लोग पानी में rudraks को डाल के बोलते हैं, देखो ये डूब गया, तो ये असली rudraks, ये नई डूबा, तो ये लकड़ा है, तो ये एक तरीका है, जिससे लोग करते हैं, बट इंडियन लोग इतने जुगाड़ू है कि वो कुछ ना कुछ करके नकली rudraks को भी असली बना के बेज सकते हैं, इसलिए ये जो method है, पानी वाला method, that is not a scientific method, दूसरा method लोग जो करते हैं, वो दो copper के coins में rudraks को रखते हैं, और बोलते हैं, देखो rudraks घुमेगा, तो ये असली rudraks नहीं घुमेगा, तो ये नकली rudraks है, ये भी एक myth है, ये मैं कहूंगा, ये भी एक scientific तरीका नहीं है, एक simple तरीका है, असली rudraks नहीं आपको जानना है, तो X-ray करके, X-ray होता है, rudraks से आप X-ray करेंगे, तो उसमें कितने बीज है, कितने लाइन से हो आपको उस X-ray से पता चलेंगे, तो ये एक scientific method है, आप rudraks को कैसे पहचाने, अब आप जब लेने जाओगे, आपको होगे, तब ही मैं कहां जे रहा हो, X-ray करूँ, इसलिए rudraks जो है, आपको experience के तुरू ही आपको पता चलेगा, कि असली है या बदraks पी आता है, जो कि जिसको हम नकली rudraks नहीं कहेंगे, इस अनधर मटेरियल, बद असली वह रुदराक्ष नहीं हमाना जाता है, उसे हम लोग इने लेमें लेंगज में उसे कहूंगा, वो नकली rudraks है, बदराक्ष कहते हम उसे, सो आप जब भी rudraks लेने जाए तो एक नोन सोर्स से ही ले, और कॉस्ट बाद में देखिए, पहले देता क्या है, अपन बात करें आध्यात्मिक मांसिक तौर पे या फिर शारिरिक तौर पे वो किस प्रकार से लाब दे सकता है, जी बिल्कुल, जैसे मैंने आपको कहा कि rudraks जो है, वो एक तो मुझे शिव तत्व में लीन करता है, उसकी अध्यात्मित थाईगरों के है, कि, for example, मैंने खुद देखे है, कि एक मुझे rudraks पहनने से माइगरेन चले जाता है, आपका mental state काफी सुधर जाता है, plus kidney related problems है, तो उसके लिए भी अलग rudraks है, so medically भी मैंने देखा है, कि rudraks काफी हद तक काम करता है, इसके अलावा हर rudraks के swami है, हर rudraks का ruling planet है, ruling god है, so for example, यदि आपको पैसे चाहिए, तो आप 7 मुखी rudraks पहन सकते हो, जो कि इसका ruling god लक्षमी जी है, आप combination में भी rudraks पहन सकते हो, कि 7 मुखी और 10 मुखी पहनोगे, तो आपके पैसे आएंगे भी, और आपके पैसे टिकेंगे भी, so ऐसे अलग-अलग combinations करके भी आप पहन सकत हो, so इसी तरह से financially, आपको career में यदी कोई support चाहिए, तो उसके लिए भी 11 मुखी rudraks, 12 मुखी rudraks, आपको self-confidence चाहिए, तो उसके लिए भी rudraks है, so हर चीज में, health, spirituality, relationship, relationship के लिए जैसे के मैंने आपको बताया, Gauri Shankar rudraks है, career, money, so हर चीज के लिए, हर problem के लिए rudraks है, औ हर problem का answer rudraks में है, ऐसा कोई scientific research इसके पीछे हुआ है, जिसका मलब lab को समर्थन करता है, जी, rudraks में यदी आप देखेंगे, तो बहुत ही limited research हुए है, overseas में मैं कहूंगा, India से ज़्यादा research overseas में हुए है, और वहाँ पे भी पाया गया है, हाला कि India में भी IIT में research हुआ है, Dr. Ra का research report है, तो ऐसे कुछ limited resources है, जो research, scientific research है, तो वहाँ पे भी पाया गया है कि blood pressure control करने में rudraks काम आता है, blood के flow को proper करने में rudraks काम आता है, तो ये scientifically research driven resources भी available है, materials available है, which have proven कि rudraks is quite effective in medical field also. तो आपने भी को रिसर्च किया है, आपने भी बुक तैयाल किया, miracles of rudraks के नाम पे, तो rudraks की माला है, वो कैसी होनी चाहे है, और उसको किसी साब से मरला अनुष्ठान या को ऐसी प्रथा है, कोई कथा है, असे जूड़ी होई के उसको ऐसे दारन करना चाहे है, जी देखे के rudraks दारन करने की जो प्रथा या जो रिचुल है, बहुत ही सिंपल रिचुल है, आपको सिंपल, आप rudraks जो है, आप सोमवार के दिन, क्योंकि शिव जी का दिन है, सोमवार के दिन आप किसी शिव मंदिर में जाके शिव लिंग पे उस rudraks को टच करके, फिर वहाँ पे दिया जला के, शिव जी का नाम लेकर हर एक rudraks का एक बीज मंतर है, आप मेरे बुक में भी देखोगे, तो मैंने हर एक rudraks जो बीज मंतर है, वहाँ पे लिखा हुआ है, उस बीज मंतर को आप उच्चारण कीजिए, 11 बार, 21 बार, 108 बार, हमारे शिव जी जो हैं बहुत ब कीजिए, और उस rudraks को धारन कर लिए, यह एक सिंपल रिच्वल है, rudraks को धारन करने का, और यह जो rudraks होते हैं, जो दाने होते हैं, उसकी मिरलब कुछ आयू मरियादा होती है, या फिर उसको लंबा रखने के लिए, उसकी एनरजी मिलती है वहां से, उसको कब तक लंबा रख सकते हैं, उसके लिए कोई अलग से उपाय करना हो, जैसे कि मैंने बता है कि rudraks में एनरजी होती है, scientifically भी उसमें magnetic energies होती है, so rudraks को आपको उसका effect जो है, वो maintain करने के लिए सबसे पहले तो आपको जब आप नाने जाते हैं, तब आपको rudraks को निखलना है, क्योंकि जैंपू लगाएंगे, तो chemical interaction होगा, जिससे rudraks की जो efficiency हो कम हो जाएगी, इसलिए मैं कहता हूँ कि जब आप बात नाने जाएंगे, तब आप उसको निकालना है, उसके अलावा यदि आप जब सोते हो, तो सोते टाइम भी आप rudraks को निकाल सकते हो, क्योंकि अगे वो में बात करूँ तो जब आप समशान में जाते हो, जब आप किसी की अंतिम यात्रा में जाते हो, तो समशान में जो हैं बहुत ही ज़्यादा negative energies or vibes होते हैं, इसलिए समशान में आपको rudraks पहनना आवोइड करना है, आप जब मजीरा का पान करते हो, या जब लिकर पीते हो, तब आपको rudraks निकाल कर रख देने, नौनवेज आप जब खाते हो तब आपको rudraks निकलना है, ये छोटी-छोटी चीज है, इतना आप ज्यान रखिए, इसके अलावा rudraks को और कोई specific maintenance या उसकी ज़रुवत नहीं, बिल्कुल, अलग-अलग तरीके से rudraks का उपयों का औ rudraks का धारन करने को इसी एक उद्देश के साथ, तो उसका चैन कैसे करना चीए, जी बिल्कुल, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि rudraks मेरे लिए, जो है, वो problem-based rudraks में सजेस करता हूँ कि basically आपका क्या problem है, for example, आपको पैसा चीए, तो मैंने आपको पताया, 7 मुखी rudraks प पहनी है, और यदि relationship में कुछ issues है, तो आप गवरी शंकर rudraks पहनी है, दो मुखी rudraks पहनी है, तेरा मुखी rudraks पहनी है, यदि आपको किसी का ध्यान आपकी तरफ आकरशित करना है, वशी करन नहीं कहूंगा, बट आपको यदि किसी को अपनी तरफ अट्रैक करना है positively, त तो आप तेरा मुखी rudraks दारन कर सकते हो, तो इसी तरह मैं कहता हूं कि हर एक प्रकार का rudraks एक problem से जुड़ा है, मैं मेरे पास जब कोई consultation के लिए आता है rudraks के लिए या किसी के लिए मैं उसकी date of birth नहीं पुछता, मैं सिर्व उसको एक equation पुछता हूं, आपको क्या चाह करते हो, और कोई भी इंसान किसी भी जाती का, किसी का वर्ण किसी भी वर्ण का, किसी भी सेक्स का इंसान जह है वो rudraks दारन कर सकता है, उसके लिए ना मुझे राशी देखनी है, ना कुछ देखना है, तो rudraks दारन करने के बाद बहुत सारे लोगोते जो कहते हैं कि हमें अलग अलग ऐसे अच्छा अभ़ो हो रहा है, तो आपने कभी ऐसे कोई व्यक्ति से मिलेव आपके, आपको खुद को कोई अनुब भूती है कि रुद को दारन करने के बाद जीवन में कुछ परिवर्तन आया हूँ, जी बिलकुल, मैं आपको सबसे पहले तो मेरा खुद का मैंने धारन की, और उसके बाद within a period of one month, यह जो बुक आपके हाथ में है, वो बुक मैंने एक मेने में पुरा बुक research के साथ पुरा complete किया है, तो यह पावर है, एक शिवतत्व में lean होने का, शिवजी से connect करने का, और जो आपने project हाथ में लिया, उस project को complete करने का, एक मेने मे क्लाइन के case में मैंने देखा है, जो मैंने बताया, एक मुखी रुदराक्स माइग्रेन, एक पेशन्ट जो है, वो काफी सालों से, senior citizen है, काफी सालों से माइग्रेन की regularly medicine ले रहे थे, और रुदराक्स दारन करने के एक हफते में उनके माइग्रेन में, मेरे पास WhatsApp में उसका positive results है, कि relationship में improvement हुआ है, शादी नहीं हो रही थी, तो गवरी शंकर पहनने के बाद शादी भी हो गई है, लोगों की, तो ऐसे काफी सारे positive feedbacks है, बिलकुल, तो रुदराक्ष और जोती शी के बीच में कोई असास तंबंध है, जो पाया जाता है, जी बिलकुल, जैसे कि मैं आप जोतीश विद्या में भी या जोतीश में भी आप देखोगे कि लोग रुदराक्ष सजेस्ट करते है रेकमेंड करते है, बेस डॉन देर बर्चार्ट और बेस डॉन देर राशी, सो हर रेक रुदराक्ष का एक अपना ग्रह है, अपना प्लानेट है, जो अपने नव किसी ना किसी रुदराक्ष से तो रुलिंग प्लानेट है, जैसे कि मैंने बताया कि सात्मुखी रुदराक्ष, जिसका रुलिंग प्लानेट है शुक्र, जो शुक्र को स्ट्रॉं करने के लिए आप सात्मुखी पहन सकते हो, इसी तरह आप अलग-अलग ग्रहों से जुड कि सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि रुद्राक्स जब आप लेने जाते हो तो आप एक नोन सोर्स या एक कोई रिनोन सोर्स है आप वहीं से रुद्राक्स लीजे क्योंकि विड्यू रिस्पेक्ट मुझे यह कहना पड़ता है कि रुद्रास के नाम पे बहुत ही ज्यादा से ही आपको रुद्राक्स लेना चाहिए प्राइस कम सेकेंड सबसे पहले क्वालिटी इंपॉर्टंट है सर्टिफिकेट लो नहीं लोग वह आपकी अलग बात है बट आपको जो लेना है आप अब अब जब लेने जाओगे तो आप आइडेंटिफाइन कर पाओगे असली जिससे आपकी फजियाद होने के चांसे कम हो जाएगे रुद्राक्षे कई ऐसी गलत प्यम्या भी चूड़ी है मिच्थ भी चूड़े हुए क्या आप उसे दूर करना चाहोगे लोगों को बता कि बिल्कुल रुद्राक्स के बारे में बहुत ही ज़ादा मिट्स मार्केट दारन कर सकती है और मैं तो यहां पर एक स्टेप आगे जाओंगा कि जब पीरियेट्स या उनके जो मेंस्ट्रोल साइकल होते हैं तभी हमारे मैं ऐसे बोलते हैं कि धार्मिक कर्या नहीं करने चाहें तो तभी भी कुछ फीमेल जो है वो रुद्राक्स निकालती है मैं कहू तो पर फीमेल या बच्चे भी रुद्राक्स को दारन कर सकते हैं दूसरी अफवाय जो है कि मैं नौनवेज यदि मैं खाता हूं तो मुझे रुद्राक्स दारन नहीं करना चाहिए तो इसके लिए मैं कहूंगा कि नौनवेज खाने वाले फोरानों में ही लिखा है कि नौ वाले आपको रुद्राक्स निकालकर रख देना है बट उसके अलावा आप रुद्राक्स निशित तरपे पहन सकते हों तो यह कुछ जानीमानी आफवायय या मिट्स है जो रुद्राक्स से जुड़े है जो और लोग कहतें कि रुद्राक्स में पहनूँँगा मुझे बह आपको दो तीन चीज़ों का ज्यान रखना है उसके अलावा कोई rules, regulations, कोई restriction नहीं है और मैं फिर से कहता हूँ कि रुद्राक्ष जो है उसके myths से आप उपर उठकर उसके फाइदे देखिए कोई भी रुद्राक्ष का कोई भी downside नहीं है तो आप कोई भी रुद्राक्ष कभी भी पहन सकते हो किसी भी combination में पहन सकते हो इतनी flexibility है कि आप निश्चित तोर पे रुद्राक्ष को अपने life में अपनी life को अप्यूट करने के लिए यूज कर सकते हो הז pickles का पहलावा आप विश्वस्तर मे अब हो राहे हैं इनक लोग लोग रुड़ाक्ष को ठारण भी कर रहे हैं तो दुनिया के विभेन क्शेत्र के अंदर क्या क्या रुड़ाक्ष को लेकर के मानेता है कि गई है जी बिलकुल आप देखो गे कि Rum Dog, which is seen Rum Dog you can get rose across the globe in India करते हैं stupid अज़र मैं कहोंगा कि मेरे airline आउस्ट्रायन दों यूम फैंगा झर्मना एकिजर्मनिया काफ। युरोप फे सिंगापूर में है फिलीपीन समय और सभी जगहुआ पर सावर भुटरास के फ़ाधे से अब वन्चित नहीं है और लोगु र्च का फाईदा के अगर बात है तो आध्यात्मिक तोर पर रुद्राक्ष का भुषत्या कैसा देखते हूं? जी बिलकुल कि आज यदि हम देखेंगे कि रुद्राक्ष जो है और आज का यूथ है specifically आप देखोगे तो यूथ को आज हम देखते हैं कि बगवान से जूड़ रहे हैं हमारे कल्चर से जूट रहे हैं सो इसलिए मैं कहूंगा कि आजकल जो आजकल का यूथ है या आजकल का यूथ है या आजकल का जो यंग जनरेशन है वो सभी more they are more spiritual than our earlier generation इसलिए मैं कहूंगा कि रुदराक्ष जो है आने वाले समय में भी यंग्स्टर्स में भी प्रचलित होगा मैंने पूरे सारे रुदराक्ष पहने हुए है और मेरे घर में सभी ने रुदराक्ष पहने हुए है इसलिए मैं कहूंगा कि आगे चलकर भी शिवजी का अशिरवाद तो है है और रुदराक्ष और भी जादा फैलेगा विश्व में और फैलेगा और हमारे देश का ही नहीं बलकि हमारे सनातन दर्म को भी आगे लेके जाएगा आप मानते हो जासे कि एक यूप था जो खतम हो रहा है और दूसरी जो पेडियारी वो सनातन की आकरशित हो रही है तो भी आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा गुजरात पस्ते बात करने के लिए अपका शुक्रिया जो असली रुदराक्ष होती उसकी पैचान कैसे की अगर कोई आद मी लेने चाथ यह जो मैठाड है पाणी बाला मेठाग्द बाट इस नॉट साइनटिफिक मेठाड काफी लोग करते है के रुदराक्ष का रुलिंग प्लानेट है रुलिंग गॉर्ड है रुदराश के बारे में जो मित से इसको में क्लियर करो तो सबसे पह होंगा कि आप menstrual cycles में periods में भी रुद्राक्ष धारन कर सकते हो तो आध्यात्मिक तौर पर कल्यान प्रथाओं के तौर पर रुद्राक्ष का भविश्य आप कैसा देखते हो आज कल का जो यूथ है या आज कल का जो यंग जनरेशन है वो सभी more they are more spiritual than our earlier generation तो आज के इस विशेश पोड़कास्ट में हमने व्योमजी से रुद्राक्ष के बारे में काफी चीजे जानने को मिली और बहुत सी मानेता और तथ्यों को आज के पोड़कास्ट में जाना झाल